ये जो साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स यहाँ पर जो बन रहा है, ये जो साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, due to pairing of two homologous chromosome और you can say due to synapsis, synapsis के प्रोसेस के जरिए, ठीक है। तो ये जो क्रोमोसोम आपस में जुड़ रहे हैं, ठीक है, इनको हम लोग कहते हैं बाइवेलेंट या टेट्राड कहते हैं। क्या कहते हैं? बाइवेलेंट या टेट्राड कहते हैं। यानी कि आपने जाइगोटिन में क्या देखा, एकदम शॉर्ट पॉइंट, कि यहाँ पर बाइवेलेंट और टेट्राड का फॉर्मेशन होता है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या होता है, साइनेप्सिस का प्रोसेस होता है, यानी कि होमोलोगस क्रोमोसोम्स आपस में पेयर करते हैं। और कैसे पेयर करते हैं कि एक कैरेक्टर के ज-, जो जीन होते हैं, अगर दो जीन, आपको पता है कि एक कैरेक्टर के लिए दो जीन हमारे बॉडी में होते हैं और दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम में एक एक करके पाए जाते हैं, तो वो क्या होता है, वैसे होमोलोगस क्रोमोसोम आपस में क्या होते हैं, है ना, जहाँ पर आपका एक ही कैरेक्टर का जीन है दोनों, अ, क्रोमोसोम में, वो आपस में एक दूसरे का ऑपोजिट में अरेंज होते हैं, ठीक है, क्लियर। यानी कि आपका अगर इस जगह में अगर कोई, है ना, हाइट का अगर कोई जीन है तो यहाँ पर भी आपका इस जगह में हाइट का जीन होगा, तो एक दूसरे से ऑपोजिट अरेंज होंगे, clear. Now if you talk about next, आपका जो होता है पैकेटिन होता है। नेक्स्ट जो स्टेज होता है वो क्या होता है, पैकेटिन स्टेज होता है। पैकेटिन में क्या होता है, पैकेटिन में एक्चुअली क्या होता है, this is the stage which immediately follows zygotene. Zygotene के तुरंत बाद होने वाला ये स्टेज आपका पैकेटिन है, where the pair of chromosomes become twisted spirally around each other and can not be distinguished separately. यानी यहाँ पर क्रोमोसोम क्या होते हैं, आपस में बिल्कुल ट्विस्टेड हो जाते हैं। मतलब यहाँ पर मेनली क्या होता है ना, यहाँ पर एक रिकॉम्बिनेशन का प्रोसेस होता है। क्या होता है, रिकॉम्बिनेशन का प्रोसेस, ठीक है। यानी रिकॉम्बिनेशन क्या होता है, इसको हम लोग क्रॉसिंग ओवर भी कहते हैं, क्रॉसिंग ओवर भी कहते हैं यहाँ पर, ठीक है। या होता क्या है एक्चुअली जो है ना, in this stage sometimes exchange of genes और crossing over between the two non sister chromatids of homologous chromosomes occurs at the points called recombination nodule. आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो क्रोमोसोम है आपस में, ये क्रोमोसोम देखिए आपस में क्या है, देखिए इस तरह से जुड़े हुए हैं, इस तरह से जुड़े हुए हैं, ठीक है, इस तरह से ये जुड़े हुए हैं। ये क्या कर रहे हैं, they are exchanging their material, वो आपस में मटेरियल एक्सचेंज कर रहे हैं। यानी इनका कुछ डी डीएनए जो है, अ, दूसरे में जाएगा, दूसरे का कुछ डीएनए पहले में आएगा, यानी कि they are exchanging their material, ठीक है, समझ में आ रहा है, ठीक है। ये कहाँ पर होता है, ये जो सिनेप्टिनेमल कॉम्प्लेक्स बना है इसी के कारण क्या होता है यहाँ पर आपका होता है। और by the end of pachytene क्या होता है, इसके एंड में क्या होता है, यानी कि जब तक पैकेटिन जो है, अ, समाप्त होने, होने वाला रहता है उस समय क्या होता है, recombination gets completed leaving the chromosomes linked at the site of crossing over.
यानी कि they exchange their genetic material, वो आपस में क्या करते हैं, जेनेटिक मटेरियल को एक्सचेंज कर लेते हैं। यहाँ पर आप नीचे डायग्राम में देख सकते हैं, देखिए ये, ये पूरा क्या, ये पूरा ब्लैक है, बट यहाँ पर ये वाइट हो गया। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पूरा वाइट है और यहाँ पर क्या हुआ, ब्लैक हो गया। एक्चुअली हुआ क्या, they have exchange their material, वो आपस में क्या किया, क्रोमोसोम मटेरियल जो है आपस में एक्सचेंज किया, और ये प्रोसेस पैकेटिन में कंप्लीट हो जाता है। And this exchanging of material in homologous chromosome, इसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं क्रॉसिंग ओवर या रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। क्लियर। एक और कलरफुल डायग्राम से हम आपको समझाने का कोशिश कर रहे हैं, ध्यान देते हैं यहाँ पर, चलिए देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से ये क्या है, जाइगोटिन स्टेज है। जाइगोटिन के बाद ये देखिए आपका पैकेटिन स्टेज में, ठीक है, पैकेटिन स्टेज में यहाँ पर आपका, यहाँ पर भी क्लियर शो नहीं किया है, ठीक है, इसी डायग्राम में हम लोग देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो they have you know they have what what they have you know, ये जो होमोलोगस क्रोमोसोम है वो आपस में क्या किए, क्रॉसिंग ओवर कर लिए हैं, यानी कि आपस में जेनेटिक मटेरियल का एक्सचेंज कर लिए हैं। ठीक है, तो लेप्टोटीन हो गया, जाइगोटीन हो गया, पैकेटिन हो गया। Now diplotene, अब क्या है डिप्लोटीन में क्या होता है, डिप्लोटीन में एक्चुअली क्या होता है कि वो आपस में जेनेटिक मटेरियल तो एक्सचेंज कर लिए हैं, बट क्रोमोसोम जो लोग जहाँ पर जिस जगह में वो एक्सचेंज किए जेनेटिक मटेरियल, उस जगह में जुड़े हुए रहते हैं, उस जगह में जुड़े हुए रहते हैं और धीरे धीरे दूसरे एक दूसरे पोल की तरफ बढ़ने लगते हैं। यानी कि आप ये जो देख रहे हैं क्रोमोसोम, ये धीरे धीरे इधर मूव करेंगे, ठीक है, ये जो क्रोमोसोम है ये इस दिशा में मूव करेंगे, बट क्या होगा, बट इनका जो, इनका जो पॉइंट है जहां पर इनका सेगमेंटल एक्सचेंज हुआ है, जेनेटिक मटेरियल जहां चेंज एक्सचेंज हुआ, वो आपका आपस में एक साथ जुड़े रहेंगे। और इस जगह को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, तो कियास्माटा या चियास्माटा कहते हैं। ये एक्सेप्ट स्ट्रक्चर होते हैं। क्लियर। तो आपका क्या होता है डिप-, डिप्लोटीन में, डिप्लोटीन में एक्चुअली क्या होता है, in this the synaptonemal complex appears to get dissolve while the chromatids of each tetrad remain clearly visible. जो साइनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स होते हैं वो धीरे-धीरे क्या होते हैं, अब अलग होने लगते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा। लेकिन जो क्रोमेटिड्स होते हैं वो टेट्राड जो होते हैं आपस में जुड़े हुए रहते हैं, और वो जिस जगह में जुड़े हुए हैं, है ना, उस जगह को हम लोग कहते हैं chiasmata, C H I A S M A T A, chiasmata या कियास्माटा कह सकते हैं, ठीक है। और chiasmata formation is necessary for the separation of homologous chromosome which have undergone the process of crossing over. ठीक है, ये जो प्रोसेस क्रॉसिंग ओवर का किया है, यहाँ पर ये पता चलता है कि आपस में क्या है, एक साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है, ये एक साथ क्या है, जुड़े हुए हैं, ठीक है। और इस तरह से क्या होता है, फिर धीरे-धीरे यहाँ पर आपका जो है, अ, यहाँ पर क्या होता है, मियोटिक स्पिंडल बनने लगता है, ठीक है, और in order to prepare the homologous chromosome for separation also, और आपस में अब ये सेपरेट करने को मतलब अलग होने के लिए तैयार हो गए। मतलब ये जो आपका दो क्रोमोसोम जो आपस में है होमोलोगस क्रोमोसोम, ये और ये, फिर ये और ये आपस में क्या, अब ये सेपरेट करने के लिए, सेपरेट होने के लिए अब तैयार हो रहे हैं, क्योंकि जो हमारा ये जो सेंट्रियोल्स है वो सेंट्रियोल्स क्या करेगा, अब जो यहाँ से स्पिंडल या मियोटिक स्पिंडल या आप कह सकते हैं स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन करेगा। क्लियर, समझ में आ रहा है? और इस तरीके से अगला जो फेज आता है वो that is your diakinesis. अब क्या होता है आपका यहाँ जो प्रोसेस होता है that is your diakinesis. Diakinesis में क्या होता है, क्रोमोसोम फुल्ली कंडेंस्ड हो जाते हैं, न्यूक्लियोलस जो होता है वो देखिए न्यूक्लियोलस यहाँ से गायब हो गया, डिजनरेट हो गया, ठीक है। और न्यूक्लियर इन्वेलप जो होते हैं वो धीरे धीरे क्या होते हैं, इन्वेलप जो होते हैं वो क्या होते हैं, न्यूक्लियर इन्वेलप जो है वो ब्रेक डाउन होने लगते हैं। यानी ये जो, ये जो इन्वेलप है, ये जो इन्वेलप है न्यूक्लियर इन्वेलप, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये धीरे धीरे अलग होने लगते हैं, ये धीरे धीरे क्या होने लगते हैं, अलग होने लगते हैं, यानी कि डिसअपियर होने लगते हैं। और धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे आपका डायकाइनेसिस जो फेज है इसमें क्या होता है, जो आपका transition from prophase to metaphase of meiosis one, यानी कि अब क्या होता है, MEIOSIS वन का मेटाफेज में जाने का तैयारी होने लगता है इस डायकाइनेसिस के बाद। ठीक है, इस तरीके से मैंने शॉर्ट में आपको समझाने का कोशिश किया MEIOSIS को। इसको आप जो है, अ, नोट को पढ़िए, समझिए, और कोई भी डाउट होता है तो हमारे नेक्स्ट क्लास में आप ज़रूर आपसे, आप हमसे पूछिए। Thank you.